हम लोग गुजरात में हैं, बजपन से कहावत सुनते हैं, निशान चुक माफ, नहीं माफ नीचू निशान, यानि अगर निशान चुक जाते हैं, तो माफ हो सकता है, लेकिन अगर निशान नीचा रखते हैं, तो उसके लिए कोई माफ हो सकता है, जब लक्ष ताय करते हैं, तो मेरा मत रहता है कि लक्ष ऐसा होना चाहिए जो पहुंच में हो लेकिन पकड में ना है याने लगता है भाई एक बार पहुंच वाला लक्ष होगा जो पकड में आ जायेगा तो फिर नया लक्ष का प्रेणा उसी में से पैदा है और इसलिए लेकिन ऐसा भी नहों कि हम कुछ नहीं करने के लिए बड़े-बड़े लख्ष की बाते करते रहें मैंने कुछ बच्चे ऐसे देखे हैं कि ग्रेजुएशन की बात रूचिंगे क्या करते हैं अमक Tai मैं हरान था इतने सारे लोग सीएङ कहरें क्या क्या को कर रे सारे तो अटैस्टंब तो पता चला कि वो है यह में एक 20 साल पहले की बात कर दाओ कि यह सिये कर रहा है उंसक्यों करें तो मैंने थोड़ा उनके परिवार इधर उधर बाते करते देखने मैंने पाया कि कुछ नहीं करता हो यह जवाब बना भारी रहता है अब 20-20-22 साल के उमर हो गई है दिश्थे भी आते हैं तो माबाप क्या जवाब दे तो वो भी आसानी से कहते बेटा सीए कर रहा है अब यह लक्ष नहीं है यह तो एक प्रकार थे चालबाजी है अपने आपको सुरक्षित कर दें हमें पहले अपने आपको भली भाती जाना जाएं अपने तरीके से जानना चाहिए किसी के संदर्व में नहीं अपने माबाप के सपनों के संदर्व में नहीं अपने टीचर के संदर्व में अपके प्रदान बंदरी के भाषन के संदर्व में नहीं खुज के संदर्व में मैंने जो ताई किया था पहले क्या हुआ उसका उससे आपको पता चलेगा हाँ मैं इतना तो कर सकता हूं तो ताई करो यहां नहीं रुकना है पांच कदम और जाना है लक्ष अपने सामर्थ के साथ जुड़ा हुआ होना चाहिए और अपने सपनों की और ले जाने वाला होना है से आसा नहां कि सपने ही मरे पड़े हो तो सामर्थ ही मरता चला जाता है और और ऐसी जिन्दगी कभी नहीं होनी चाहिए और इसलिए मेरा मत रहेगा कि लक्ष असाफ होने चाहिए रस्त दो-प्रकार की भी होते हैं एक अंतिम लक्षी प्राप्ति के लिए छोटे-छोटे आपने देखा होगा कोई जो बड़ी पहाडी चरता है तो पहले छोटी-छोटी पहाडियों को लक्ष पना करके चरते-चरते उसको सिद्र करके फिर अगली चोटी पर जाता है हमने भी कोशी घही करनी चाहिए तब जाकर के मैं समझता हूं कि हम लक्ष के साथ जीवन को चला सकते हैं और उस लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं और लक्ष अगर प्राप्त नहीं हुआ है तो हमने एक बार इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए देखना ची अंदर कि मैंने यह त करते रहेंगे तो बड़े लक्ष तक जाने में कोई बड़ा हाथसा नहीं होगा आप उसको आसानी से करेक्ट करते जाएंगे पार करते जाएंगे तो लक्ष सिर्फ बोना इनप नहीं है लक्ष पाने के रास्ते में आपका कितना कॉंसेंटेशन है आप कितनी एनर्जी कितनी लगाते हैं किस काम के लिए कितना समय लगाना चाहिए कैसे लगाना चाहिए इस पर अगर आप जागरत है मुझे विश्वास है कि कोई लक्ष बेकार नहीं जाता है